साल था उन्नीस सौ बानवे, साउथ अफ्रीका की नेशनल टीम के लिए एक लड़के का सिलेक्शन हुआ था। मौका था उन्नीस सौ बानवे में हुए वर्ल्ड कप का। पर लोगों के मन में एक सवाल था कि ये लड़का ले तो लिया, पर क्या ये टीम में टिक पाएगा? फील्डिंग कर लेता है लेकिन क्या बैटिंग कर लेगा? लेकिन लड़का क्या कमाल था, मैदान पर गेंद को चुंबक की तरह खींच लेता था। टप्पा खा के आई तो कोई रन नहीं, हवा में आई तो बैट्समैन आउट, किसी ने रन चुराने की गलती की तो वो सजा भुगतता था। साल 2002 में यानी ठीक 10 साल बाद दुनिया भर के क्रिकेटरों की एक वोटिंग हुई और पिछहत्तर फीसदी खिलाड़ियों ने उस लड़के को सबसे बेहतरीन फील्डर बताया। नाम था जोंटी रोड्स। साल 2015 जोंटी रोड्स परिवार के साथ भारत में था। गर्भवती पत्नी मेलानी ने एक बेटी को जन्म दिया। बेटी का नाम रखा गया इंडिया, इंडिया जीन्स रोड्स। तब जोंटी ने कहा था कि भारत की समृद्ध संस्कृति, विरासत और परंपरा देखकर उन्हें बेटी का नाम इंडिया रखने की प्रेरणा मिली। ये बच्ची आज करीब छः साल की है। पर आज से करीब बानवे साल पहले इसी भारत में एक और इंडिया का जन्म हुआ था। वो इंडिया जो आज बानवे साल की है और उसकी आज़ाद ख्याल माँ कभी अफगानिस्तान की रानी हुआ करती थी, जिसे कुछ अफगानी मुल्ला कम कपड़ों वाली, आज़ाद ख्याल वाली, घोड़े पर बैठकर शिकार करने वाली रानी तो कुछ बिकनी वाली रानी कहते हैं। नमस्कार दोस्तों, Rang De Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं Rajeev Choudhary. इस्लाम कब आया सबको पता है, लेकिन इस्लाम में महिलाओं के लिए बुर्का कब आया ये सवाल कई मिथकों में लिपटा पड़ा है। आज अफगानिस्तान हो या ईरान, पाकिस्तान, भारत या फिर बांग्लादेश, मस्जिदों के मुल्ला बुर्के hijab पर बड़ा जोर देते हैं। लेकिन अगर इतिहास की मिट्टी को फावड़े की बजाय किसी लकड़ी के टुकड़े से भी टटोला जाए तो भारतीय उपमहाद्वीप में बुर्के का जोर पिछले पचास सालों में अधिक आया, जिसने देखते देखते इन देशों की एक अरब की मुस्लिम आबादी की पचास फीसदी महिलाओं को काले कफन में कैद कर लिया। आपने अफगानिस्तान की सन सत्तर की तस्वीर देखी होगी, जब वहाँ अधिकांश महिलाएं स्कर्ट में रहती थी। ईरान में भी सत्तर का दशक ऐसा था कि समुद्र के किनारे आज़ाद ख्याल महिलाएं बिकनी तक में घूम लेती थी। भारत में सूट सलवार या साड़ी मुस्लिम महिलाओं का पहनावा हुआ करता था। बंगाल, बिहार और बांग्लादेश में अभी भी बहुत सी जगह मुस्लिम महिलाएं साड़ी पहनती है। पाकिस्तान में भी साठ सत्तर के दशक तक पढ़ी लिखी महिलाएं साड़ी पहनती थी। यहाँ तक कि शिमला समझौते में बेनज़ीर भुट्टो अपने बाप के साथ साड़ी पहनकर आई थी। लेकिन आज भारत पाकिस्तान में मुल्ला इन महिलाओं को लानतें भेजते हैं अगर बुर्का नहीं पहनती। अफगानिस्तान में बिना बुर्के वाली महिलाओं पर कोड़े बरसते हैं, क्योंकि मुल्लाओं ने इस्लाम का सारा वजन मुस्लिम महिलाओं पर डाल दिया कि हम अय्याशी करेंगे, तुम इस्लाम ढोना।
पर अफगानिस्तान की बात करें तो इस अफगानिस्तान में एक समय ऐसा नहीं था। उस समय आज रोम में रहने वाली राजकुमारी इंडिया की माँ का शासन था। इनकी माँ का नाम था रानी Soraya Tarzi, एक ऐसी रानी जो निर्वासन में जन्मी और निर्वासन में उनकी मृत्यु हुई। लेकिन अफगानिस्तान की रानी के रूप में उसने 10 साल बिताए और Soraya Tarzi ने अपने देश की महिलाओं को एक मुक्त भविष्य की आकर्षक झलक दी, जिसे एक सदी बाद आज फिर से पूरी तरह याद किया जा रहा है। दरअसल एक सरदार हुआ करते थे गुलाम मोहम्मद तारजी। ये कभी अफगानिस्तान से भागकर सीरिया चले गए थे। उस समय सीरिया तुर्की का या ओटोमन साम्राज्य का हिस्सा था। गुलाम मोहम्मद तारजी का एक बेटा था, नाम था सरदार महमूद बेग तारजी। इसी तारजी परिवार में 24 नवंबर 1899 को एक लड़की का जन्म हुआ। उसका नाम रखा गया Soraya Tarzi. लड़की ने भले ही मुसलमान के घर जन्म लिया, लेकिन इस्लाम की बेड़ियों को थोड़े समय बाद ही तोड़ डाला। पर लड़की के अंदर एक कसक रह गई थी और वो कसक थी उसका देश अफगानिस्तान, जहां वो जाना चाहती थी। खैर उसकी ये इच्छा पूरी भी हुई। अक्टूबर 1901 में हबीबुल्लाह खान अफगानिस्तान के राजा बने तो सबसे पहले निर्वासित लोगों को वापस अफगानिस्तान लाने का काम शुरू किया। सरदार महमूद बेग तारजी भी अपनी बेटी Soraya Tarzi के साथ अपने वतन वापस लौटे। उस समय सोराया करीब 11-12 वर्ष की रही होगी। हबीबुल्लाह खान की इच्छा के अनुसार तारजी परिवार का दरबार में स्वागत किया गया। स्वागत समारोह चल ही रहा था कि अचानक सोराया की मुलाकात एक लड़के से हुई। लड़के का नाम था अमानुल्लाह। बाद में पता चला कि अमानुल्लाह कोई और नहीं बल्कि राजा हबीबुल्लाह खान के बेटे राजकुमार अमानुल्लाह है। समय थोड़ा सा आगे बढ़ा, दोनों परिवारों के संबंध प्रगाढ़ हुए और साल 1913 में 24 साल की सोराया का विवाह काबुल के कवम ए बाग पैलेस में राजकुमार अमानुल्लाह खान से हो गया। सोराया का एक कथन था कि मुस्लिम महिलाओं को पर्दा नहीं करना चाहिए और पुरुषों को एक से अधिक शादी नहीं करनी चाहिए। विवाह के छः साल बाद अमानुल्लाह खान ने 1919 में जब अफगानिस्तान की सत्ता संभाली तो पत्नी Soraya Tarzi के विचारों ने लोगों का ध्यान खींचा। सदियों से कबीलाई और रूढ़िवादी संस्कृति में रहते आ रहे देश के लिए विचार एकदम नए थे। वो सभी राष्ट्रीय कार्यक्रमों में राजा के साथ भाग लेती, यानी इतिहास की वो मुस्लिम पत्नी जो न केवल अपने पति के साथ सार्वजनिक रूप से दिखाई देती बल्कि घोड़े पर सवार होकर देश की कैबिनेट की बैठकों में हिस्सा लेने जाती। रानी बनते ही Soraya Tarzi ने सार्वजनिक रूप से बुरके के खिलाफ अभियान चलाया। देश की महिलाओं को बुरके hijab से मुक्त कर दिया। इसके बाद एक से अधिक विवाह के खिलाफ अभियान चला दिया। अब कोई मुल्ला एक से अधिक बीवी नहीं रख सकता था। इसके अलावा काबुल से लेकर समूचे अफगानिस्तान की ग्रामीण बेल्ट में न केवल लड़कियों को शिक्षा के लिए प्रोत्साहित किया बल्कि उनके लिए स्कूल भी खोले जाने लगे। अब हुआ राजा अमानुल्लाह का एक कमाल का भाषण। इस भाषण में राजा ने मंच से कहा कि इस्लाम में महिलाओं को अपने शरीर को ढकने या किसी विशेष प्रकार के hijab, बुर्का या घूंघट करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
आज से महिलाएं भी पुरुषों की तरह स्वतंत्र है। और इसी मंच पर गजब ये हुआ कि भाषण के समापन पर रानी सोराया ने सार्वजनिक रूप से अपना hijab फाड़ दिया, जिसे देखकर वहां मौजूद सभी अफगानी युवतियों ने अपने अपने hijab उतार फेंके या फाड़ फेंके। यानी रानी और अफगान महिलाओं ने उन सब पर जबरन लादी गई सदियों की परंपरा को तोड़ दिया और वह अफगान और इस्लाम की एक शख्सियतों में शामिल हो गई। साल था 1926 और अंग्रेजों से स्वतंत्रता की सातवीं वर्षगांठ पर सोराया ने अफगानी समाज को एक सार्वजनिक भाषण दिया। उनका भाषण ये था कि ये आज़ादी हम सबकी है, इसलिए हम इसे मनाते हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि हमारे राष्ट्र को शुरू से इसकी सेवा के लिए केवल पुरुषों की आवश्यकता है? महिलाओं को भी अपना हिस्सा लेना चाहिए। हम सभी को अपने राष्ट्र के विकास के लिए योगदान देना चाहिए और महिलाओं को ज्ञान से लैस हुए बिना ये नहीं किया जा सकता। इसके बाद अफगानी लड़कियों को रानी पढ़ने के लिए विदेश भेजने लगी। इसी दौरान रानी सोराया ने यूरोप का दौरा किया, जिसमें वह यूरोपीय पुरुषों के साथ बिना बुर्के के थी। कुछ तस्वीरों में उन्होंने स्लीवलेस ड्रेस तक पहन रखी थी। यानी मुल्लाओं और मजहब की कैद से अफगान महिलाएं आज़ाद हो चुकी थी। लेकिन कुंवारी लड़कियों को विदेश भेजने और पढ़ने के लिए भेजने के लिए अफगानिस्तान के कई वर्गों में तीखी आलोचना हुई। मजहब के नाम पर दाल रोटी चला रहे अफगान मुल्लाओं को यह नागवार गुजर रहा था। एक तरफ राजा और रानी के सुधार थे तो दूसरी तरफ मुल्ला। बस मुल्लाओं ने अफगानी समाज को भड़काना शुरू कर दिया। राजा के खिलाफ कबीले खड़े कर दिए गए, विद्रोही खड़े कर दिए गए और देखते ही देखते देश में गृह युद्ध छिड़ गया। साल उन्नीस सौ उनतीस आते आते राजा ने गृह युद्ध को रोकने के लिए त्यागपत्र दे दिया और शरण के लिए भारत आ गए, जहां मुंबई में उनकी सबसे छोटी बेटी का जन्म हुआ। इसी वजह से उन्होंने अपनी बेटी का नाम रखा इंडिया, राजकुमारी इंडिया, जो अब इटली में रहती है। अब राजा और रानी अफगानिस्तान से भारत आ गए और वहाँ कट्टर इस्लामिक सोच के मोहम्मद नादिर शाह को सत्ता मिली, जो उन्नीस सौ उनतीस से 1933 तक अफगानिस्तान के शासक रहे। नादिर शाह ने आते ही लड़कियों के लिए खोले गए स्कूल बंद करा दिए और बुर्के को फिर से लागू कर दिया। पर बाप की नीति बेटे को ज़्यादा रास नहीं आई और नादिर शाह के बेटे और अफगानिस्तान में सबसे लंबे समय तक शासक रहे मोहम्मद जहीर शाह, जो 1933 से 1973 तक अफगानिस्तान के राजा रहे, उसने रानी सोराया और अमानुल्लाह के कार्यकाल की नीतियों को धीरे धीरे फिर से लागू किया। यानी 1973 तक अफगानिस्तान पूर्ण रूप से मुल्लापन का शिकार नहीं था। लेकिन इसके बाद वहाँ सोवियत संघ और तालिबान की जंग शुरू हुई और देखते ही देखते अफगान महिलाएं बुरके में कैद कर दी गई। इसका अनुसरण करते हुए कभी पाकिस्तान में जियाउल हक भी पाकिस्तानी महिलाओं को साड़ी से बुरके तक ले आया था। यानी ये साफ है कि भारतीय उपमहाद्वीप में इस्लाम तो सदियों पहले आया, लेकिन कठमुल्लापन पिछले 30-40 वर्षों के अंदर आया, जिसमें पुरुषों को टोपी, दाढ़ी, बड़े भाई का कुर्ता मिला, छोटे भाई का पजामा मिला, साथ ही महिलाओं को मिली काले कफन की गुलामी। यही कारण है कि आज भी रानी सोराया को अफगानिस्तान की आज़ाद ख्याल युवती अपना आदर्श मानती है। एक ऐसी रानी जिसने इस्लामिक समाज की बेड़ियों को तोड़ डाला था। अब एक बार फिर दुनिया अफगानिस्तान पर नज़रें टिकाए हुए हैं। खासकर लोग देख रहे हैं कि अफगानिस्तान में तालिबान के शासन में अब महिलाओं का क्या होगा।